नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत एट नाइन और मैं हूं आपके साथ हरीश असवाल। आज मुद्दा भारत एट नाइन में बड़ा ही अजीब सा, जिस प्रकार से जहां चिंता हो रही थी पिछले सात आठ दिनों से कि कौन होगा मुख्यमंत्री, उसी प्रकार से कौन हो गए मुख्यमंत्री पे चर्चा होनी बाकी है। मध्य प्रदेश में मोहन यादव, सब सवाल पूछ रहे हैं ये कौन है। rajasthan में bhajan lal sharma, भैया अब ये कौन है। chattisgarh में विष्णुदेव साय, फिर वही क्वेश्चन, ये कौन है। ये सवाल भारत नहीं पूछ रहा है, ये पूछ रहे हैं उनके विधायक भी और पार्टी के अंदर भी ये सुगबुगाहट है कि ये आखिर ये हैं कौन, कहाँ से कहाँ से इनकी सूत्र, इनके तार सीधा दिल्ली से जुड़े, कैसे जहां इतने बड़े बड़े दिग्गजों की बात हो रही थी वहां वो दिग्गज सब किनारे लग गए। बोलते हैं कि बैक बेंचर्स फ्रंट पे आ गए और फ्रंट वाले रिटायर होने की कगार पे आ गए। तो भारत एट नाइन पे इन सब के बारे में चर्चा करेंगे और विपक्ष इसको किस तरह से देखता है कि क्या विपक्ष के अंदर भी सुगबुगाहट है कि क्या bjp के अंदर कुछ गड़बड़ चल रहा है या फिर विपक्ष के पास कोई मुद्दा ही नहीं बचा इनकी सुगबुगाहट करने के अलावा। तो इन्हीं सभी बातों पे मेरे साथ बने रहिएगा अंत तक। मध्य प्रदेश में मोहन यादव, मोहन यादव का अगर आप देखा जाए तो उनका कहीं ना कहीं उनकी उनके वो विवादित भी रहे, कहीं ना कहीं उनके वो ज़्यादा बार के सांसद नो विधायक भी नहीं है और एकदम से कमान उनके हाथ में सौंप दी जाती है और मध्य प्रदेश में मामा को टाटा मामा बोल दिया जाता है। तो मामा की लाडली बहनों का क्या, जहां एक पर एक तरह से पूरा मध्य प्रदेश जो बहनों के साथ मामा की फो, फोटो आ रही है, वीडियो आ रही है, कहीं ना कहीं बहनें रो रही हैं, बता रही हैं कि हमने तो मामा को वोट दिया था, हमने किसी मोहन यादव को वोट नहीं दिया था, हमारा क्या होगा। तो इस तरह से ढाढ़स बांधते हुए कहीं ना कहीं पे मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मामा जी सबको बोलते हैं कि मैं हूं और मैं अपनी भूमिका में रहूंगा, इस प्रकार से अपनी जनता को शांत करने की कोशिश कर रहे हैं। पर एक बारी उन्होंने एक बात बड़ी बड़ी कह दी थी, जहां उन्होंने कहा मैं मर जाऊंगा पर दिल्ली नहीं जाऊंगा, मैं किसी के आगे पद की लालसा के लिए दिल्ली नहीं जाऊंगा। ये बहुत बड़ी बात और कहीं ना कहीं बहुत विवादित बात भी है कि वो दिल्ली से कहीं ना कहीं दूरियां उनकी ये दिखाई दे रही थी। क्या ये उस टाइम का बदला है जहां उन्होंने कहा था कि हमारे नेता कौन है, आडवाणी जी, जहां से उन्होंने प्रधानमंत्री के फोटो भी गायब कर दी थी। क्या उस टाइम का बदला आज लिया गया? जिनके चेहरे पर लड़ा गया, जिनके काम के ऊपर मध्य प्रदेश के अंदर इलेक्शन लड़ा गया, क्या मामा को टाटा बाय बाय कहने का समय आ गया था? ये बड़ा प्रश्न इस टाइम पे ट्रेंड कर रहा है। इसी प्रकार से rajasthan में bhajan lal sharma, bhajan lal sharma के बारे में बात करें तो bhajan lal sharma पहली बार के विधायक, पहली बार के विधायक आज मुख्यमंत्री इतने बड़े प्रदेश के, जहां फ्रंट में आपको मुख्यमंत्री भी दिख जाएंगे जो तीन बारी के मुख्यमंत्री थे, और लिस्ट भी दिख जाएगी जहां पर आप देख सकते हैं। मैं मेरे साइड में एक फ़ोटो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा, इस फोटो में आप देखिएगा कि फ्रंट बेंचर्स जितने हैं ये इनका कद क्या था और ये क्या rajasthan की राजनीति में अपना हिस्सेदारी रखते हैं, किस तरह से लोग इनसे प्रभावित होते हैं या लोग इनके साथ चलना पसंद करते हैं या लोग इनकी महिमा गुणगान करना पसंद करते हैं। क्या ये सब फोटो से गायब हो जाएंगे? बड़ा प्रश्न। और bhajan lal sharma जो एक, मैं बोलूं पहले एक तरह से बागी भी रहे, आज उनको बागडोर संभाल दी गई। मतलब पहले वो पिछले इलेक्शन में जब उनको टिकट तक नहीं मिला bjp से rajasthan में इलेक्शन लड़ने के लिए, तो वो निर्दलीय विधायक भी लड़े और हारे, और हारने के बाद इस बारी जब टिकट मिला तो टिकट के साथ साथ गद्दी भी मिली और चाबी भी मिली और rajasthan में हुकूमत करने के लिए। तो सोचिए कि क्या चल रहा है इस टाइम पे bjp के अंदर। इसी प्रकार से chattisgarh में विष्णुदेव शाह, विष्णुदेव साहब के लिए कहा जाता है कि कुछ उनके बारे में कोई किसी को रिसर्च भी नहीं थी कि कहाँ से आएंगे क्या आएंगे, जहाँ इतने बड़े-बड़े चेहरे हटा दिए गए, विष्णुदेव शाह वहाँ पर नजर आए। तो सोचिए तीन प्रदेशों में सरकार ने एक सेट कर दिया कि नए, एक सेट कर दिया कि नए लोगों को मौका मिलेगा, तो पार्टी के अंदर भी एक तरह का एक गेम शुरू हो गया है। हर आदमी अपने अंदर मुख्यमंत्री देखना शुरू कर चुका है। सीनियरिटी जूनियरिटी जो है वो सब दरकिनार एक किनारे कर दी गई है। अब हर आदमी बोलता है मैं भी कभी भी मुख्यमंत्री बन सकता हूं, मुझे भी बड़ी बागडोर मिल सकती है, और इसलिए सीनियर जूनियर की ये चर्चाएं छोड़ो। पर विपक्ष इसको खूब अच्छे से भुना रहा है और विपक्षी पत्रकार इसको बहुत अच्छे से कर रहे हैं, जहां पर उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश, rajasthan, chattisgarh ये सब रबड़ स्टैंप हैं। उत्तराखंड, हरियाणा, गुजरात, गोवा, असम और त्रिपुरा, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, ये bjp के अपने ही प्रदेशों की कहानी है जहां सबके लिए रबड़ स्टैंप कहा जा रहा है। भाजपा की जहां पर गठबंधन की सरकारें हैं, महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे के लिए कहा जाता है, मेघालय में कहा जाता है और नागालैंड में, सिक्किम में, इसी प्रकार से सबको रबड़ स्टैंप। क्या सरकारें दिल्ली से ही चलेंगी? क्या सरकार दिल्ली से चलाने पर इन मुख्यमंत्रियों का सिर्फ काम यस नो करना है? ये बड़ा प्रश्न। दूसरी चीज, विपक्षी पत्रकार, इसके पास कुछ काम बचा नहीं है फिलहाल, तो वो एक तरह का सुगबुगाहट और चाय चाय के साथ चर्चा पे हैं और सर्दी का माहौल है, आप समझ सकते हैं सर्दी आ चुकी है, तो आलू और प्याज की जिम्मेदारी भी बढ़ चुकी है कि उनको तेल में कूदना है। तो ये आलू और प्याज हैं जिनको तेल में कूदने के लिए कहा गया है। ये वो पत्रकार हैं कि सर्दी आते ही, मौसम बदलते ही आलू प्याज की भूमिका में आ जाएं और चुस्की का सामान बने। तो इस प्रकार से इन पत्रकारों ने चुस्कियां लेना शुरू कर दिया है और कहीं ना कहीं दबी जुबान में बोलना शुरू कर दिया, क्या bjp के अंदर गड़बड़ चल रही है, क्या bjp के अंदर कुछ ठीक ठाक नहीं है, पार्टी टूटने वाली है, क्या योगी आदित्यनाथ इनकी बात मानेंगे, क्या योगी आदित्यनाथ भी बगावत करेंगे, क्या अमित शाह से उनकी नहीं बनती। इस प्रकार की कई चर्चाएं। क्या आ, कट करना, क्या यूपी के अंदर डिप्टी सीएम मुख्यमंत्री की नहीं सुनते, उनकी मीटिंग्स में नहीं जाते, क्या मुख्यमंत्री की इतनी हिम्मत भी नहीं है कि कहीं वो अपने डिप्टी सीएम को बोलें कि भैया तुम कैबिनेट की मीटिंग में क्यों नहीं आते हो? तो किसकी शय पर ये सब हो रहा है, किसकी शय है, किसके इशारे पे हो रहा है, किसके काम नहीं हो रहे हैं? अमित शाह के काम मुख्यमंत्री नहीं करते हैं, क्या मुख्यमंत्री पे मेहरबानी संघ की है या गुजरात लॉबी की? सब प्रश्नों के साथ इस टाइम पे पूरा भारत ट्रेंड कर रहा है और कहीं ना कहीं बलि का बकरा बनाने की कोशिश किसको हो रही है? योगी आदित्यनाथ को। ऐसा विपक्षी पत्रकार कह रहे हैं। कितनी इन बातों में सच्चाई है, पर चुस्की लेने में कोई पीछे नहीं हट रहा है। इसी प्रकार से विश्व शर्मा के बारे में भी कहा जाता है कि वो भी हिंदुत्व वाले राजनीति करते हैं, पर एक सीमा के अंदर, और कहीं ना कहीं उनको पता है कि वो भैया दूसरे दलों से आए हैं, मुख्यमंत्री बनाए हैं, दिल्ली की मेहरबानी है। इस प्रकार से उनको भी कहीं ना कहीं कई अंदरूनी बातें उनकी आ जाती है, पर एक लिमिट में आती है। पर उत्तर प्रदेश से योगी आदित्यनाथ काबू में नहीं आ रहे हैं, ऐसी चर्चाएं हैं। तो योगी आदित्यनाथ को घर बैठाने की तैयारी की जा रही है या बोला जाएगा कि जाइए आप इलेक्शन लड़िए, सांसदी लड़िए, आप गोरखपुर से सांसद का चुनाव लड़िए और सांसद के बाद दिल्ली आइए, अगर जीतते हैं तो दिल्ली आइए, नहीं तो गोरखपुर ही रुक जाइए। क्या इस तरह का कोई मैसेज है या फिर सिर्फ विधायक बनकर ही उनको छोड़ दिया जाएगा कि जाइए आप एक साधारण विधायक हैं और कुछ नहीं? तो इन सारे प्रश्नों के साथ इस टाइम पे ट्रेंड हो रहा है और किसी प्रकार से भी राजनीति की जा रही है कि किस तरह से कि यूपी को तोड़ा जाए। विपक्ष भी इस पे लग गया है, विपक्षी पत्रकार भी इस पे लग गए हैं और बड़ी खुसफुसाहट शुरू हो गई है कि यूपी की 80 सीटों को कैसे तोड़ा जाए, क्योंकि प्रधानमंत्री का अगर सफ़र शुरू होता है तो उत्तर प्रदेश की भूमिका सबसे अहम होती है। अगर आज प्रधानमंत्री को मध्य प्रदेश, rajasthan, chattisgarh जीतने के बाद लगता है कि वो प्रधानमंत्री की कुर्सी में बैठ पाएंगे नहीं। उत्तर प्रदेश से होके ही आगे बढ़ना होगा। उत्तर प्रदेश की 80 सीटों पर अगर जिसका कब्जा होगा वही प्रधानमंत्री पद का दावेदार होगा। तो प्रधानमंत्री पद की दावेदारी उत्तर प्रदेश से ही तय होती है। हमेशा से कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश ही एक नया प्रधानमंत्री हमेशा से देता आया है, हमेशा देता रहेगा। अगर देखा जाए तो गुजरात लॉबी कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश को साधने में लगी है। 22 जनवरी का दिन होगा जिस दिन जिस दिन आप भगवान राम का मंदिर आपके सामने होगा और देश एक अलग ही लहर पे होगा। अब भारत एट नाइन में मैं एक और चीज़ का जिक्र कर दूं चलते चलते। आज जिस तरह से संसद पर हमला हुआ, जिस प्रकार से संसद में एक दोबारा से एक अंग्रेजों के ज़माने की याद दिलाई गई, जहां ये कहा गया कि तानाशाही नहीं चलेगी, हमारे अधिकारों का हरण हो रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं एक मैसेज बहुत बड़ा सरकारों के लिए कि लोग संसद भवन तक अंग्रेजों की तर्ज पे आने को तैयार हैं। जिस तरह से अंग्रेजों के कान खोलने के लिए बम फोड़ा गया था, उसी प्रकार से आज, आज दोबारा से वो हुआ है और कहीं, कहीं ना कहीं पुराने समय की याद दिलाई है। तो थोड़ा सा आज भारत एट नाइन में हम आज देश में जो घटना हुई उसके बारे में चर्चा करना बहुत ज़रूरी है। चुस्कियाँ तो लेते रहेंगे पत्रकार भी, और सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों एक दूसरे की बर। भारत देश में जो आज घटना हुई, जिस तरह से लोकसभा में एक तरह का हमला हुआ, वो कहीं ना कहीं अंग्रेज़ों के समय का याद दिलाता है कि इस तरह से भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव ने जिस तरह से बम फोड़कर अंग्रेज़ों को कहा था कि अपनी प्रेजेंस दिखाई थी और कान खोलने को कहा था, आज उसी प्रकार से ये कांड हुआ है। दो लोग अंदर और दो लोग बाहर, ये बात बोलते हुए नजर आए, तानाशाही नहीं चलेगी, हमारे अधिकारों का हरण हो रहा है। तो कहीं ना कहीं ये सरकार पर प्रश्न चिन्ह छोड़ता है कि इस प्रकार से कहीं पे भी कोई घटना हुई है तो कोई ना कहीं आ-, आग तो है और धुआं तो है। क्या पक्ष और विपक्ष, अगर ये विपक्ष द्वारा कहीं गेस्ट लिस्ट में होते तो आज राजनीति कुछ और होती, और अगर आज ये आपके bjp के अंदर से ही किसी की गेस्ट लिस्ट में थे तो ये क्या किसी की अंदरूनी शैतानी है या जानबूझकर ये जो नाराज विधायक हैं या न-, जिस तरह से, अ, गठन किया गया, मुख्यमंत्री बनाए गए, ये उस, उसको व्यक्त करने का एक तरीका है कि गुजरात लॉबी को वापस खींचने के लिए कि देखिए आपकी तानाशाही देश में नहीं चलेगी, आप इस तरह से नहीं कर सकते, आप सीनियरिटी जूनियरिटी में आपको देखना पड़ेगा, सीनियर को आपको नज़रअंदाज नहीं कर सकते और कोई सीनियर किसी जूनियर के अंडर में काम करने में कंफर्टेबल नहीं है। तो ये सारी चीज़ें देखने का विषय बन गया है। और किस प्रकार से, क्या मैं इसका दूसरा पहलू देखता हूँ, मैं इसका दूसरा इस तरह से देखता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर एक अच्छाई है। बुराई तो सब जानते हैं कि बुराई क्या है, पर मैं एक अच्छाई की बात करूं कि हर किसी को एक मौका मिलने की उम्मीद है। हर कोई जानता है कि अगर मैं कुछ अच्छा करूंगा तो मैं कल के दिन मुख्यमंत्री बन सकता हूं, मंत्री बन सकता हूं और मैं संसद में भी पहुंच सकता हूं। मुझे परफॉर्म करना पड़ेगा। वो परफॉर्मेंस के लिए कहीं ना कहीं पे ये मैसेज बहुत क्लियर था कि यहाँ चाटुकारिता नहीं चलेगी, यहाँ काम करना पड़ेगा और काम करके ही दिखाना पड़ेगा। तो ऐसे नए चेहरों को ये संदेश के द्वारा ये संदेश देना बहुत ज़रूरी था। उन विधायकों के लिए, उन जो मठाधीश हैं उनके लिए भी मैसेज बहुत ज़रूरी था। तो मैं इसको इस, इस पक्ष से देखता हूँ कि किस तरह से bjp के अंदर नए लोगों को भी आगे लाया जाता है, नए लोगों को भी कमान दी जाती है। जिस तरह से उत्तराखंड में, उत्तर प्रदेश में भी योगी आदित्यनाथ जी भी कोई ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं थे, सांसद थे पर मुख्यमंत्री का कभी उनको एक्सपीरियंस नहीं था, उनको कमान दी गई। आज उत्तर प्रदेश की सूरत बिल्कुल अलग है। इसी प्रकार से उत्तराखंड के अंदर धामी जी भी जिस प्रकार से काम कर रहे हैं, वहाँ की सूरत हालात भी अलग हैं और काम कहीं ना कहीं पे दिखाई दे रहा है। जिस तरह से इन्वेस्टर समिट हुआ या उनसे अब आगे छः महीने बाद देखने की विषय है कि किस प्रकार से जो भी इनके द्वारा काम किए गए वो धरातल पर कितने उतरे, कितना नहीं हुआ। मगर नए चेहरों को तलाशा जरूर गया, नए चेहरों पे भरोसा जरूर दिखाया गया। तो कहीं ना कहीं सरकार की ये कोशिशें सही भी हैं, गलत उनके पक्ष से जो इन जो नेता अपने जीवन पूरा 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 पार्टी को दे देते हैं और मुख्यमंत्री तक नहीं पहुंच पाते, तो उनके अंदर की नाराज़गी या उनको गद्दी में बैठने की जो आदत पड़ चुकी है और वो किसी के अंडर में काम नहीं कर सकते, ये उनकी नाराज़गी भी हो सकती है। तो देश के अंदर कुछ अलग ही माहौल है इस टाइम, और सरकारें की जिस तरह से एक्शन, सरकारों के अंदर से भी रिएक्शन जिस प्रकार से दिखाई दे रहे हैं, ये आपके सामने है। तो आज जिस तरह से संसद में हमला हुआ वो निंदनीय था और सरकार इसमें घिरती भी साफ-साफ नजर आ रही है। तो मैं आज भारत एट नाइन में इतना ही। आज मैंने सभी राज्यों की बात की, सभी देश की बात की, देश के अंदर क्या घटनाएं हो रही है उसके ऊपर बात की। सोचने का विषय सभी के साथ ये प्रश्न चिन्ह के साथ मैं छोड़ के जा रहा हूँ भारत एट नाइन में कि देश के अंदर क्या सब कुछ ठीक चल रहा है, अगर नहीं तो अपने अपने आप मेरे को ज़रूर कमेंट्स भेजें, और नहीं अगर कुछ अच्छा चल रहा है तो comment भेज दीजिए प्लीज़। तो भारत एट नाइन देखते रहिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।